Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question नंबर टेन। तो ध्यान दीजिएगा, find the compound interest at the rate of ten percent per annum for two years. देखिए आपको निकालना है बस compound interest ten percent per annum के हिसाब से फॉर टू इयर्स, दो साल का, ठीक है। ऑन that principal, अब देखिए बोला है कि ऑन that principal माने उस principal पर निकालना है विच जो इन टू इयर्स, दो साल में टेन परसेंट पर एनम के रेट पर देता है two hundred rupees as simple interest. समझ में आ रहा है? तो principal आपको नहीं पता यहाँ पर, ठीक है, और उस पर Compound Interest निकालना है, लेकिन ये बता दिया है कि उसी principal पर यदि हम टेन परसेंट के हिसाब से और टू इयर्स का यदि हम simple interest निकालें तो निकलेगा टू हंड्रेड रुपीज़। तो इसी जो सेकेंड वाला देखिए principal के बाद जो ये सेंटेंस लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक, इसी से हम निकाल सकते हैं principal. कैसे फाइंड करेंगे, चलिए ध्यान से देखिए सोल्यूशन। तो let the required principal be principal be x, मान लीजिए कि एक्स रुपीज आपका जो है principal है। तो अकॉर्डिंग टू द question हम लिख सकते हैं कि simple interest जो होगा for two years is P into R into T upon hundred. और अकॉर्डिंग टू question ही हम यहाँ से देख सकते हैं कि simple interest दिया हुआ है कितना, टू हंड्रेड रुपीज़। कह रहा है कि टू हंड्रेड रुपीज़ आपका इंटरेस्ट, simple interest मिल रहा है। यदि हम principal लेते हैं एक्स जो हमने माना था, इसी एक्स पर यदि हम रेट लेते हैं टेन परसेंट और टाइम लेते हैं टू इयर्स, नीचे हंड्रेड रहेगा, पी आर टी अपन हंड्रेड, ठीक है, तो आपका टू हंड्रेड आएगा। तो यहाँ पर बन गया इक्वेशन एक, सॉल्व कर लीजिए। देखिए एक जीरो कट गया यहाँ से एक जीरो, और टू वन जा टू एंड टू फाइव जा टेन। सो यदि आप सॉल्व करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके तो आपको यहाँ से मिल जाएगा two hundred is equal to, यहाँ तक मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ से ये वन बचा बस तो वन इंटू वन वन ही रहेगा, तो एक्स अपान ये हो जाएगा नीचे फाइव। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए बस अपान वन, यहाँ से एक्स हो जाएगा, इट इम्प्लाइज आपको मिल जाएगा x equal to five to जा ten means one thousand, means one thousand rupees is your principal. है तो principal तो फाइंड हो गया यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़, लेकिन आपको फाइंड करना है Compound Interest उसी principal पर। तो वन थाउजेंड पे principal मान करके और टेन परसेंट के रेट से दो साल का हमें निकालना है Compound Interest. तो यहाँ पर कहीं लिखा नहीं है कि कंपाउंडेड ईयरली या हाफ ईयरली या क्वार्टरली कुछ लिखा नहीं है, तो जब नहीं लिखा रहता है तो आप मान लीजिए कि ईयरली यहाँ पर मतलब है इसका, मतलब एनुअली। चलिए अब निकालते हैं फर्स्ट ईयर का। तो फॉर फर्स्ट ईयर, तो पहले साल का यदि हम Compound Interest निकालेंगे तो principal क्या लेंगे, principal लेंगे 1000 जो हमने अभी कैलकुलेट किया, फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट लेंगे 10% जो कि ये ऊपर दिया हुआ है, और इसमें कुछ चेंज नहीं करेंगे क्योंकि पर एनम का तो दिया ही हुआ है और हम ईयरली ही तो ऐड करेंगे। तो फर्स्ट ईयर का निकाल रहे हैं हम, यहाँ पर टाइम हो जाएगा 1 क्योंकि 1 ईयर का निकाल रहे हैं। ओके, तो अब यहाँ निकालिए simple interest. देखिए यहाँ पर हम फार्मूला यूज नहीं कर रहे हैं Compound Interest का, क्योंकि ये जो question है वो exercise 14.1 का है और उसमें बोला है कि फार्मूला यूज मत करिए, ठीक है। So we are just elaborating it. Simple interest is हो जाएगा P R T, means 1000 is P, R means 10%, time means 1, whole upon 100, zero zero cancel, यहाँ से यहाँ से तो मिल जाएगा आपको 100 रुपीज़। तो पहले साल का इंटरेस्ट निकल गया 100 रुपीज़। अब हम फॉर द सेकेंड ईयर का निकालेंगे, for second year, second sorry second year में जो पी होगा principal वो हो जाएगा 1000 में हम ऐड कर देंगे 100, तो हो जाएगा 1100। 1100 rupees is your principal and rate of interest is 10% and time is 1 year again, क्योंकि टाइम जो है दूसरे साल का निकाल रहे हैं ना बस, तो वही तो 1 ईयर है। सो simple interest क्या निकलेगा दूसरे साल में बताइए। तो principal P R T upon 100 यहाँ भी करेंगे, P R T upon 100, so P यहाँ पर होगा 1100, 1100 into rate is 10% into time is 1 whole upon 100, या जीरो जीरो कैंसिल हो गया, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, मल्टीप्लाई कर लीजिए तो 100 मिलेगा 10 रुपीज़। सो जो पहले साल का फर्स्ट ईयर निकला है 100 रुपीज़ और दूसरे साल का जो simple interest निकला है 110 रुपीज़, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा compound interest for the 2 years. Compound interest for 2 years is equal to 100 plus 110 and we will get 210 rupees. और यही तो पूछा था यहाँ पर कि find the compound interest at the rate of 10% per annum for 2 years. बस principal नहीं पता था, तो बोला है कि on that principal <coughs> sorry which in 2 years at the rate of 10% per annum gives rupees इतना आया simple interest. तो यहाँ से हमने principal निकाल लिया, फिर सॉल्व कर लिया। Thank you so much for watching, bye.